उत्तरप्रदेश के एक पूर्व मंत्री नंद गोपाल नंदी की दबंगई की तस्वीरे सी-्सी टीवी में कैद हुई है मामला एक प्रोपर्टी डीलर को जान से मारने की धमकी देने और मारपीट से जुड़ा हुआ है पुलिस ने मामला दर्ज कर पूर्व मंत्री की तलाश शुरू कर दी है यूपी के पूर्व मंत्री नंद गौपाल नंदी पर लगा मारपीट का आरोप हथ्यारों के साथ धमकाते CCTV में कैद हुई तस्वीर इन तस्वीरों को गौर से देखिए पहले एक शक्स बाहर भागता दिखता है उसके पीछे दो और लोग तेजी से निकलते हैं और फिर सफेद शल्ट पैंट में ये जनाब बाहर आते हैं पहले गली का मौइना करते हैं फिर जो शक्स पहले बाहर निकला उसके साथ वापस लौटते हैं गौर करेंगे तो इनकी कमर में एक पिस्टल भी नज़र आ रहा है इनके साथ एक बाडिगार भी है जिसके हाथ में बंदूख है इस CCTV फूटेज में नज़र आ रहा है इन जनाब का अब परिशे भी जान लीजिये यह उत्तरप्रदेश में PSP की सरकार में मंत्री रह चुके हैं अब कॉंग्रेस के नेता हैं नाम है नंद गोपाल नंदी इन पर एक प्रॉबर्टी डिलर को जान से मारने की धमकी देने और मार पीट करने का आरोप लगा है बताया जारा कि यह CCTV फुटेज उसी वक्का है जब पूर्वमंत्री प्रॉबर्टी डिलर को धमकाने उसके घर आये थे फुलिस के मुताबिक पूर्वमंत्री नंदी और आरोप लगाने वाले सुरेश के सरवाने किसी समय में साथ काम कर चुके थे लेकिन अब दोनों के बीच अनबन चल रही थी प्रॉबर्टी डिलर का आरोप है की कारोबारी नाता खत्म होने के बाद पूर्वमंत्री नंदी पर उनके करीबन एक करोड रुपए बकाया थी लेकिन पैसे देने के बजाए नंदी उल्टे उनसे पैसे माग रही थी जब सुरेश ने पैसे देने से मना किया तो पूर्वमंत्री और उनके साथियों ने उनके साथ मार पीट की और जान से मारने की धम की दी नंद गोपाल नंदी पर लगने वाला यो कि पहला आरुप नहीं है इस से पहले भी